हेलो एवरीवन, देखिए आज आप लोगों को मैं बताऊंगा CONCRETE के ऊपर कुछ डिटेल्स में। सो, पहला है CONCRETE क्या चीज़ है। Concrete is a one type of composite material together of fine aggregates and coarse aggregate bonded together with cement that hardens over time. मतलब क्या है, देखिए बहुतों को ये कंफ्यूजन होगा CONCRETE और मोर्टर में। देखिए जब मैं सीमेंट के साथ फाइन एग्रीगेट मिक्स करूंगा, कोर्स एग्रीगेट मिक्स करूंगा और पानी को मिक्स करूंगा तो ये बनेगा हम लोगों का CONCRETE. लेकिन मोर्टर में क्या बनेगा, सीमेंट को मिक्स करूंगा फाइन एग्रीगेट के साथ, लेकिन वाटर और कोर्स एग्रीगेट नहीं यूज करूंगा मोर्टर में। मतलब क्या है, फाइन एग्रीगेट का मतलब हो गया है आपका सैंड एंड कोर्स एग्रीगेट का मतलब हो गया आपका जो छोटा छोटा पत्थर आता है, stones, chips, they are known as coarse aggregates. So concrete में स्टोन चिप्स होगा, मोर्टर में स्टोन चिप्स नहीं होगा। That is the difference between concrete and mortar. अब CONCRETE में कुछ स्ट्रेंथ के हिसाब से डिवाइड करके रखा है, that is mix design. देखिए एम फाइव का मतलब है, एम फाइव CONCRETE एक ऐसा CONCRETE है जिसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है five M P A after twenty eight days. अट्ठाईस दिन के बाद जो भी स्ट्रेंथ मिलेगा, कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, उस उन एम फाइव का होगा पाँच मेगापास्कल या पाँच newton per M M square. M fifteen का मतलब क्या होगा, जिसका कंप्रेसिव कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ हमें पंद्रह मिलेगा, पंद्रह मेगापास्कल या पंद्रह newton per M M square after twenty eight days of curing. So उस हिसाब से जो भी मिक्स डिजाइन है, जैसे M five, M seven point five, M ten, M fifteen, M twenty and M twenty five, सभी का कुछ रेशियो है। किसका रेशियो है, जैसे पहला अगर वन देखा जाए तो वन हो गया आपका, जो पहला वन है ये हो गया आपका सीमेंट, उसके बाद नेक्स्ट वाला वन है आपका सैंड, और तीसरा वाला जो टेन है वो हो गया आपका कोर्स एग्रीगेट, मतलब स्टोन चिप्स। ये सभी में जो रेशियो है cement, sand and coarse aggregate का रेशियो, ठीक है। एग्जाम में मैं ये दे के रखा हूँ क्योंकि एग्जाम में ये बहुत बार आ चुका है कि एम फाइव का मतलब कितना रेशियो होगा, one is to five is to ten, M seven point five का मतलब होगा one is to four is to eight, M ten का मतलब one is to three is to six, M fifteen का मतलब एम खासकर एम ट्वेंटी एम फिफ्टीन ये दोनों के बारे में पूछा जाता है। एम फिफ्टीन में लिखना होगा one is to two is to four and M twenty में होगा one is to one point five is to three and M twenty five में one is to one is to two. ठीक है, ये हो गया मिक्स डिजाइन।
नेक्स्ट है आपका फ्रेश CONCRETE. फ्रेश CONCRETE और plastic concrete is a freshly mixed material which can be moulded into any shape. इनको मैं कोई भी शेप दे सकता हूँ, किसी भी आकार में लेके जा सकता हूँ CONCRETE को। The relative quantity of cement, aggregate and water mixed together control the properties of concrete in the wet state as well as in the hardened state. जो भी CONCRETE का प्रॉपर्टी बनेगा वो हार्डन स्टेट में हो चाहे फ्रेश स्टेट में हो, उनका जो प्रॉपर्टीज है डिपेंड करेगा किसके ऊपर, कितने हम लोगों ने पानी मिक्स किए, कितने हम लोगों ने कोर्स एग्रीगेट मिक्स किए, कितने सैंड मिक्स किए और कितने सीमेंट मिक्स किए, उनके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। नेक्स्ट है CONCRETE के कुछ प्रॉपर्टीज। जैसे CONCRETE का एक प्रॉपर्टी हो गया वर्केबिलिटी, ठीक है। खास इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज के मैं बारे में बता रहा हूँ। CONCRETE का पहला प्रॉपर्टी हो गया वर्केबिलिटी, दूसरा प्रॉपर्टी हो गया स्ट्रेंथ और तीसरा प्रॉपर्टी हो गया नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। ठीक है, वर्केबिलिटी का मतलब क्या है कि CONCRETE जो है वो कितना फ्लूइड है, मतलब कितना फ्लूइड फ्लूइड फ्लूइडिटी है, मतलब कितना फ्लो हो सकता है। जैसे देखिए, कभी भी अगर हम लोग CONCRETE को आप लोगों ने देखे होंगे तो उसमें आप चीज आप लोगों ने एक चीज देखे होंगे कि जो भी CONCRETE है अगर मैं उसमें ज़्यादा पानी मिलाऊंगा तो ज़्यादा क्या होता है, वो मिक्स करने में आसान पड़ता है, या कहीं पे हम लोगों को कॉम्पैक्ट करना हो तो उसमें आसान होगा। तो ज़्यादा पानी का मतलब है ज़्यादा फ्लोएबिलिटी या ज़्यादा वर्केबिलिटी, और कम और कम पानी मिक्स करने में थोड़ा क्या होगा, वो हार्ड बनेगा, जो भी थोड़ा मतलब क्या होगा कि उसमें रिजिडिटी जो भी बनेगा, that is means that concrete is less workable, workability उसका कम होगा अगर पानी कम मिलाऊं तो। और वर्केबिलिटी टेस्ट जो है वो हम लोग बहुत टाइप से फाइंड आउट कर सकते हैं, जैसे स्लम्प टेस्ट हो गया, कंपेक्शन फैक्टर टेस्ट हो गया, फ्लोटेबल टेस्ट हो गया और वीवी कंसिस्टोमीटर टेस्ट। लेकिन अगर इनमें देखा जाए सब, अगर मान लीजिए सीमेंट का बहुत ज़्यादा कम है वर्केबिलिटी, तो उस वर्केबिलिटी को हम लोग इन चारों टेस्ट में से किससे मेजर करेंगे? इन चारों टेस्ट में से V B consistency, V B consistometer test जो है उससे मैं मेजर करूंगा वर्केबिलिटी टेस्ट, अगर वर्केबिलिटी बहुत ही ज़्यादा कम है। स्ट्रेंथ ऑफ CONCRETE, स्ट्रेंथ जो है वो तीन टाइप के हो सकते हैं, compressive strength, tensile strength and flex. तीसरा मैंने देखे नहीं रखा है, तीसरा होगा फ्लेक्सचरल स्ट्रेंथ, ठीक है। Compressive, tensile and flexural strength. तीसरा हो गया नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट, मतलब क्या होगा नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट जो है, कोई भी जैसे मान लीजिए एक घर बन गया, घर बनने के बाद उसमें मैं टेस्टिंग करूंगा, तो ये आप लोगों को याद रखना है कि टेस्टिंग जब करूंगा ऐसा नहीं है कि मतलब मैं घर को तोड़ूंगा या घर के में जो जो भी घर बना जो भी घर बन के रखा है उसका एक कॉलम में कॉलम की मुझे ताकत चाहिए कि कितना मिक्स डिज़ाइन है या तो कितना उसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है। तो इसके लिए ये तो नहीं करूँगा ना कि मैं कॉलम का जो मोर्टार है एक तो उसको क्या करूँगा, मैं तोड़ूंगा, तोड़ के मैं एक क्यूब बनाऊंगा, बना के फिर उसका टेस्टिंग करूंगा। उसके लिए क्या करना होगा, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट का मतलब है मैं साइट पे ही क्या करूंगा, जो भी फिगर बन चुका है या जो भी मेंबर बन चुका है या जो भी कॉलम बीम बन चुका है उसी में मैं डायरेक्ट टेस्ट करूंगा। That test is known as non destructive test, क्योंकि बिना तोड़े हुए उसमें मैं टेस्ट करूंगा। तो ये दो टाइप का हो सकता है, एक है स्मिथ्स रिबाउंड हमर टेस्ट और दूसरा हो गया अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है वर्केबिलिटी। वर्केबिलिटी के बारे में ऑलरेडी मैंने बता दिया, फिर भी एक बार दिखा देते हैं। Workability is the property of concrete by virtue of which it can be easily, इसमें मैं ये भी बता सकता हूँ कि it may be also defined as the amount of useful interval work required to be done in order to achieve the full compaction। मतलब कितना वाटर चाहिए हमें कंपैक्ट करने के लिए, that is workability. मतलब ज़्यादा अगर पानी होगा तो वो ज़्यादा वर्केबल होगा, कम पानी होगा तो कम वर्केबल होगा। इसका मतलब है, देखिए पहला डेफिनेशन चाहिए, it is the property of concrete by virtue of which it can be easily mix. आसानी से मिक्स्ड हो सकता है, आसानी से ट्रांसपोर्ट हो सकता है, आसानी से प्लेस्ड हो सकता है, आसानी से कंपैक्ट हो जाएगी, उसके बाद उसमें फिनिशिंग भी आसानी से हो जाएगी। और उस वर्केबिलिटी ज़्यादा होने के लिए हम लोग के पास जो सीमेंट है, cement higher water cement ratio ज़्यादा होना होगा, मतलब water divided by cement ratio ज़्यादा होना चाहिए, तभी जाके वो ज़्यादा वर्केबिलिटी होगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है वर्केबिलिटी किसके ऊपर डिपेंड करता है, फॉलोइंग फैक्टर्स। पहला हो गया वाटर कंटेंट। ऑब्वियसली मैंने अभी बताया कि वाटर वर्केबिलिटी जो है वाटर कंटेंट के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि अगर ज़्यादा वाटर कंटेंट होगा तो ज़्यादा वर्केबल होगा, ज़्यादा पानी मिलाएंगे तो ज़्यादा फ्लूइडिटी होगा। तो लेकिन एक चीज़ याद रखना है आप लोगों को कि अगर मैं ज़्यादा पानी मिक्स कर दूंगा मिक्स डिज़ाइन के हिसाब से, अगर मान लीजिए मैं मुझे दो लीटर पानी मिक्स करना है एज पर मिक्स डिज़ाइन, जैसे मान लीजिए मैं एक CONCRETE का मिक्स डिज़ाइन कर रहा हूँ एम फिफ्टीन या एम टेन या एम ट्वेंटी का मिक्स डिज़ाइन कर रहा हूँ, और उसमें मुझे मिक्स डिज़ाइन करते करने के बाद पता लगा कि मुझे दो लीटर पानी यूज़ करना है, लेकिन मैंने कर दिया चार लीटर पानी, क्यों? या तो तीन लीटर पानी मैंने यूज़ कर दिया, क्यों? क्योंकि उसको मुझे क्या करना है, फ्लूइड ज़्यादा बनानी है ताकि मैं आसानी से उस उसके साथ काम कर पाऊँ।
उसका मतलब है मैं ज़्यादा पानी मिक्स किया और जितना ज़्यादा मैं पानी मिक्स करूँगा उतना स्ट्रेंथ क्या हो जाएगा CONCRETE का, कम हो जाएगा, क्योंकि स्ट्रेंथ CONCRETE के पानी के ऊपर डिपेंड करता है कि मिक्स डिज़ाइन के हिसाब से जितना भी पानी होना चाहिए उतना ही हमें यूज़ करना है। लेकिन एक मिनिमम परसेंटेज भी होता है वाटर सीमेंट रेशियो का, वो हो जाता है वाटर सीमेंट रेशियो जो है वो zero point two three percentage होना चाहिए अगर आ, मुझे हाइड्रेशन करानी हो। लेकिन अगर water cement ratio zero point two three से भी कम है तो हाइड्रेशन होगा ही नहीं। हाइड्रेशन का मतलब क्या है, सीमेंट और वाटर का एक रिएक्शन होता है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है, जिससे क्या होगा, गर्मी निकलेगा। सीमेंट और वाटर मिक्स होके एक रिएक्शन बनता है जिसके जिसके through heat is liber heat is liberated होता है, मतलब हीट निकलता है, गर्मी निकलता है। That reaction is hydration reaction. और वही हाइड्रेशन रिएक्शन क्या होगा, पानी के ऊपर डिपेंड करता है। मिनिमम वाटर सीमेंट रेशियो कितना होना चाहिए, ज़ीरो पॉइंट टू थ्री। लेकिन वाटर सीमेंट रेशियो कभी कभार क्या होता है कि जो CONCRETE होता है या तो सीमेंट होता है उनके पोर्स में भी हमें वाटर को फील करना पड़ता है, तब जाके क्या करना होगा, तब जाके मिनिमम हमें zero point three eight percentage water cement ratio ज़रूरत पड़ता है। मतलब मैं मान के चलिए कि अगर वाटर सीमेंट रेशियो हाइड्रेशन के लिए चाहिए तो मैं लिखूंगा zero point two three percentage, और अगर hydration plus water required to fill up the gel space, तब मैं मुझे क्या करना होगा, पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा ऐड करना होगा, that is twenty three plus fifteen thirty eight, that is zero point three eight percentage use करना होगा, ठीक है। लेकिन उससे भी मैंने अगर ज़्यादा पानी मिक्स कर दिया तो क्या हो गई, CONCRETE का स्ट्रेंथ खराब हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद एग्रीगेट सीमेंट रेशियो, इसका मतलब क्या है, अगर एग्रीगेट सीमेंट रेशियो ज़्यादा होगा मतलब क्या होगा, एग्रीगेट ज़्यादा सीमेंट कम। अगर सीमेंट कम होगा that type of concrete is called as the lean concrete, मतलब वीक CONCRETE हो गया और उसमें वर्केबिलिटी कम होगा, ठीक है। और अगर एग्रीगेट सीमेंट रेशियो कम होगा, इसका मतलब है सीमेंट ज़्यादा है, वर्केबिलिटी ज़्यादा होगा और रिच होगा, मतलब वाइस वर्सा होता है कि एग्रीगेट सीमेंट रेशियो अगर इनवर्स है, एग्रीगेट सीमेंट रेशियो अगर कम होगा तो वर्केबिलिटी ज़्यादा होगा, और एग्रीगेट सीमेंट रेशियो अगर ज़्यादा है तो वर्केबिलिटी कम होगा। शेप ऑफ एग्रीगेट, वर्केबिलिटी के वर्केबिलिटी अच्छा होने के लिए अगर मैं राउंड एग्रीगेट यूज़ करूंगा तो ज़्यादा वर्केबिलिटी होगा, ठीक है। और अगर मैं क्रस्ट एग्रीगेट यूज़ करूंगा या क्यूबिकल एग्रीगेट्स यूज़ करूंगा तो जो वर्केबिलिटी होगा वो कम होगा in comparison to the rounded aggregates। मतलब शेप ऑफ एग्रीगेट के ऊपर भी वर्केबिलिटी डिपेंड करता है। उसके बाद नेक्स्ट है टेक्सचर ऑफ एग्रीगेट। अब देखिए स्मूथ टेक्सचर अगर मैं यूज़ करूंगा, स्मूथ एग्रीगेट यूज़ करूंगा तो ज़्यादा वर्केबिलिटी होगा, और अगर रफ एग्रीगेट यूज़ करूंगा तो कम एग्री कम वर्केबिलिटी होगा। नेक्स्ट है साइज ऑफ एग्रीगेट। जितना ज़्यादा मैं लार्ज एग्रीगेट यूज़ करूंगा उतना क्या होगा, देखिए जितना ज़्यादा large size of aggregate use करूंगा उतना सरफेस एरिया कम रहेगा उसको फिल करने के लिए, और सरफेस एरिया जितना कम रहेगा वाटर से फिल करने के लिए उतना वर्केबिलिटी क्या होगा, ज़्यादा होगा। इसका मतलब है ज़्यादा पत्थर यूज़ करूंगा तो ज़्यादा वर्केबिलिटी बढ़ेगा, लेसर एरिया होगा क्योंकि उसमें lesser area required to be lubricated by water. Grading, well graded और पोरली ग्रेडेड, दो टाइप ऑफ ग्रेडिंग है। वेल ग्रेडेड का मतलब है जिसमें हर एक साइज के पत्थर हो, that is well graded, और उसमें हाई वर्केबिलिटी होगा। और पोरली ग्रेडेड का मतलब है एक ही साइज के पत्थर हो जिसमें, तो that is low workability और उसमें वर्केबिलिटी कम होगा। एडमिक्सचर, वर्केबिलिटी को बढ़ाने के लिए दो चीज़ें मैं यूज़ कर सकता हूँ, that is plasticizer and super plasticizer. अगर मैं सुपर प्लास्टिसाइजर अगर मैं प्लास्टिसाइजर यूज़ करूँ तब वाटर सीमेंट रेशियो कितना बढ़ जाएगा, तब तब वर्केबिलिटी जो है CONCRETE का पंद्रह परसेंट बढ़ा सकता है। लेकिन अगर मैं सुपर प्लास्टिसाइजर यूज़ करूँ प्लास्टिसाइजर के जगह में, तब वर्केबिलिटी पंद्रह से जाके तीस परसेंट बढ़ सकता है। मतलब पानी मिलाने के बजाय हम लोग क्या मिलाएंगे, अगर पानी में स्ट्रेंथ को मेंटेन रखना है तो पानी ज़्यादा नहीं मिलाएंगे, हम एडमिक्सचर मिलाएंगे, मतलब प्लास्टिसाइजर या सुपर प्लास्टिसाइजर्स को मिलाएंगे। उसके बाद वर्केबिलिटी टेस्ट जो होता है, slump test, compaction factor, flow table और वी बी टेस्ट। ठीक है, स्लम्प टेस्ट दिखने में ऐसा होता है जिसके डायमीटर के बारे में एग्जाम्स में पूछा जाता है कि जो इसका ऊपर वाला डायमीटर है वो दस सेंटीमीटर का है, नीचे वाला डायमीटर बीस सेंटीमीटर का है और हाइट तीस सेंटीमीटर का है। उसके बाद CONCRETE इसके अंदर मैं फिल करूंगा और पच्चीस नम चार लेयर में फिल करूंगा, पच्चीस पच्चीस बार एक ही लेयर को टेम्प करूंगा टेम्प करूंगा पूरा जो CONCRETE है उस स्लम्प कोन के अंदर मैं फिल करूंगा चार लेयरों में। एक लेयर में पच्चीस बार टेम्प करना होगा टेम्पिंग रॉड से। उसके बाद अचानक से मैं इसको दोनों हैंडल को पकड़ के उठा दूंगा। उठाने के बाद इसका जो भी शेप है, डेड शेप को हमें लेना है, क्योंकि क्या है जो शियर मतलब जो स्लम्प होगा, स्लम्प के भी अधिक टाइप्स होते हैं। जैसे जैसे ट्रू, जैसे हो गया true shear, true slump, sorry एक होगा आपका ट्रू स्लम्प, दूसरा होगा शियर स्लम्प, तीसरा होगा कोलैप्स स्लम्प। ठीक है, मतलब स्लम्प जो है अगर पूरा एकदम जैसे अभी पिक्चर में दिखा कर रखा हूँ, इसका ज़्यादा स्लम्प स्लम्प की वैल्यू क्या है, ऊपर से हमें मेजर करना है कि कितना नीचे ये नीचे गया है, the height, मतलब हमें ये वाला हाइट मेजर करना है कि ये रॉड के से लेके यहाँ तक गया है। हो सकता है उठाने के बाद और थोड़ा नीचे जाए, तो नीचे जाने के बाद यहाँ से लेके यहाँ तक हमें मेजर करना होगा that height. That height is known as the slump value. ये होता है स्लम्प वैल्यू। ठीक है, हमें ये मेजर करना है स्लम्प टेस्ट से। Higher the value of slump more is the workable. जितना स्लम्प वैल्यू ज़्यादा होगा उतना वर्केबल होगा, लेकिन ज़्यादा वर्केबिलिटी होगा तो उसकी स्ट्रेंथ घट जाएगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट टेस्ट है compaction factor. Upper hopper diagram आप लोग देख पा रहे होंगे, अपर होपर, लोअर होपर और सिलेंडर नीचे होता है और बेस। क्या करेंगे, ये टेस्ट एक लो वर्केबिलिटी के लिए होता है, स्लम्प टेस्ट से भी ज़्यादा लो वर्केबिलिटी के लिए। इसमें क्या करेंगे, अपर वाला होपर जो है इसके ऊपर CONCRETE डालूंगा। डालने के बाद इसके एक नीचे जो होता है ना, नीचे यहाँ पे एक ढक्कन होता है, इस ढक्कन को मैं अचानक से एक हैंडल से मैं खोल सकता हूँ। हैंडल से खोल दूंगा तो इसका जो CONCRETE है यहाँ से निकल के यहाँ पे गिर जाएगी। फिर उसके बाद इसका हैंडल खोलूंगा तो यहाँ से लेके यहाँ तक गिरेगा। तो वही है कि और जो भी है ये स्टैंडर्ड हाइट है, यहाँ से लेके यहाँ तक स्टैंडर्ड हाइट है, यहाँ से लेके यहाँ तक स्टैंडर्ड हाइट है, उतने हाइट से वो गिरेगा। तो उसके बाद हमें क्या करना होगा, कंपेक्शन फैक्टर फाइंड आउट करना होगा कंपेक्शन फैक्टर टेस्ट से। Compaction factor is the ratio of weight of the partially compacted concrete to the weight of the fully compacted concrete. जितने भी वेट मैंने लिया था इसके ऊपर CONCRETE का, उस वेट को लेना है और फाइनली लास्ट में जो भी कंपैक्ट होने के बाद जो भी CONCRETE निकला उस दोनों का वेट लेना है, क्योंकि दोनों का वॉल्यूम अलग आएगा, वेट भी अलग आएगा। ठीक है, तो weight of the partially compacted concrete to the weight of the fully compacted concrete is the compaction factor. और या तो ये भी लिख सकते हैं, compaction factor is the mass of concrete in cylinder during test divided by mass of the fully compacted concrete. Compaction factor जितना होगा वर्केबिलिटी उतना बढ़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट है, देखिए ये एक टेबल है जिससे मैं जो हमें याद करना होगा किसी भी तरह, क्योंकि एग्जाम्स में ये पूछा जाता है कि कितना कितना कंपैक्शन फैक्टर या कितना कितना स्लम्प वैल्यू होने से कहाँ कहाँ पे मैं यूज़ कर पाऊंगा। देखिए अगर स्लम्प वैल्यू पच्चीस से पचास हो जाए, fifty to hundred, hundred to low workability, very low, low, medium, high, very high, zero, ये इसमें तो जीरो है slump, twenty five to fifty, fifty to hundred, hundred to one fifty और इसमें वन फिफ्टी से ज़्यादा। Compaction factor zero point seven eight to zero point eight zero, zero point eight five to zero point eight seven, zero point nine two to zero point nine five, zero point nine five to zero point nine six. तो इस तरीके का CONCRETE मैं यूज़ कर पाऊंगा रोड कंस्ट्रक्शन, ठीक है, रोड कंस्ट्रक्शन। और ज़्यादा ही इसका वर्केबिलिटी वैल्यू लेस है तो मैं इसमें कंपैक्शन फैक्टर टेस्ट यूज़ करूंगा। बाकी ये तीनों टेस्ट में मैं स्लम्प वैल्यू यूज़ करूंगा। लेकिन अगर वर्केबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई है तो मैं उसमें फ्लो टेबल टेस्ट से भी मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ। मतलब सबसे कम वर्केबिलिटी हो तो मैं फाइंड आउट यूज़ करूँगा वीबी कंसिस्टेंसी है ना, वीबी कंसिस्टेंसी टेस्ट, उसके बाद कंपैक्शन फैक्टर टेस्ट, उसके बाद स्लम्प टेस्ट। और सबसे ज़्यादा हो तो मैं उसमें यूज़ करूँगा फ्लो टेबल टेस्ट। और कैसे कैसे कंस्ट्रक्शन में यूज़ कर सकता हूँ, जैसे रोड कंस्ट्रक्शन होगा, वर्केबिलिटी कम हो तो रोड कंस्ट्रक्शन में, थोड़ा ज़्यादा हो तो लाइट कंस्ट्रक्शन में, मीडियम हो तो नॉर्मल कंस्ट्रक्शन, हाई हो तो हैवी कंस्ट्रक्शन में यूज़ करेंगे। हैवी कंस्ट्रक्शन में हमेशा याद रखना है कि हमें हाई वर्केबिलिटी वाला वैल्यू वर्क वर्केबिलिटी वाला CONCRETE यूज़ करना है ताकि प्रॉपर कंपेक्शन हो उसमें। उसके बाद फ्लो टेबल टेस्ट, ये एक ऐसा टेबल है जिसके ऊपर मैंने CONCRETE रखा हूँ। उसके बाद ये जो घुमाने वाला ये, इसको जब घुमाऊंगा तो ये क्या करेगा, ये अपने आप नीचे गिरेगा। मतलब एक हाइट से नीचे गिरते रहेगा, घुमाता रहूंगा तो नीचे गिरेगा, फिर ऊपर उठ जाएगा, फिर नीचे गिरेगा अचानक से, फिर फिर नीचे गिरेगा, हाइट पे उठ जाता है अपने आप, फिर नीचे गिरता है, ठीक है। That height मतलब ये बार बार हमें घुमाते रहना है। उसके बाद देखिए, it is raised immediately and the table is lifted and dropped by पच्चीस पॉइंट पाँच एम एम, पच्चीस पॉइंट पाँच एम एम गिरता है। फिफ्टीन टाइम्स करना है इन फिफ्टीन सेकेंड, पंद्रह सेकेंड में पंद्रह बार इसको गिरानी है। उसके बाद फ्लो टेबल टेस्ट से परसेंटेज फ्लो कैसे निकालेंगे, spread of concrete minus of twenty five divided by twenty five into the hundred percent, ठीक है। ये हो गया आपका फ्लो टेबल टेस्ट। और इसका जो टॉप डायमीटर है सेवनटीन सेंटीमीटर है, बॉटम डायमीटर है पच्चीस सेंटीमीटर और हाइट हो गया बारह सेंटीमीटर इसका हाइट है जो डिवाइस है, इसके ऊपर जो भी वैल्यू कोन है इसका डायमेंशन है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है वीबी टेस्ट, ये सबसे कम वर्केबिलिटी के लिए यूज होता है। और सबसे लो वर्केबिलिटी। और ये टेस्ट जो है एक अंदर ही एक स्लम्प कोन होगा, उसके बाद नीचे एक वाइब्रेटर होगा, ये वाइब्रेट करते रहेगा। उसके बाद हमें टाइम देखना होगा कि कितने टाइम में ये सेट होगा, मतलब कंप्रेस्ड होगा या कंपैक्ट होगा। उस टाइम को हमें नोट करना है। That time is known as the V B second. V B test से हमें वीबी सेकेंड निकालनी है। उसके बाद सेग्रीगेशन का मतलब क्या है? नेक्स्ट, सेग्रीगेशन का मतलब है पत्थर और सीमेंट के जो है उसको अलग अलग होना। Segregation can be defined as the separation of the constituent materials of concrete. Separate होना। If a sample of concrete exhibit a tendency for separation of coarse aggregate from the rest of the ingredient, then the sample is said to have tendency for segregation. मतलब जितने भी पत्थर होगा, कोर्स एग्रीगेट्स होगा, वो डिवाइड हो जाएगा, वो सेपरेट हो जाएगा CONCRETE से। That process is called as segregation. लेकिन कभी कभार क्या होगा, पत्थर सेपरेट नहीं होगा, पानी से पानी क्या होगा, पानी सेपरेट हो जाएगा या पानी निकल जाएगा। That process is called as bleeding. उसको मैं ब्लीडिंग बोलूंगा जब पानी अलग हो जाएगा, ठीक है। Segregation can be three types. पहला देखिए, coarse aggregate separate out और settling down from the rest of the matrix. Coarse aggregate मतलब पत्थर सेपरेट हो जाएगा। नेक्स्ट, पेस्ट और matrix separates away from coarse aggregate. या तो या तो CONCRETE के जो मिक्सचर है बाकी कोर्स एग्रीगेट से सेपरेट हो जाएगा, या तो water separating out from the rest of the material being a material of lowest specific, या तो वाटर सेपरेट हो जाएगा। लेकिन वाटर जब सेपरेट हो जाएगा उसको हम लोग ब्लीडिंग कहेंगे, ठीक है। सेग्रीगेशन सेग्रीगेशन तभी होगा जब मैं एक हाइट से CONCRETE को ड्रॉप करूंगा। मान लीजिए एक सौ पचास सेंटीमीटर से मैंने अगर CONCRETE को ड्रॉप कर दिया, डेढ़ सौ सेंटीमीटर से ड्रॉप करने से सेग्रीगेशन प्रॉब्लम होगा। और सेग्रीगेशन को कम करने के लिए मैं एक एडमिक्सचर यूज करूंगा, that is air entraining agent. उस एडमिक्सचर का नाम है एयर एंट्रेनिंग एजेंट, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है ब्लीडिंग। ब्लीडिंग और water gain is a particular from segregation in which some of the water from the concrete comes out to the surface of the concrete being of the lowest specific gravity among all the ingredients. देखिए जब मिक्स कर दिया, आप लोग कभी कभी देखेंगे, ये नोटिस करना कि CONCRETE ये मिक्स हो गया लेकिन पानी बह के आ रहा है। That separation of the water is called as the bleeding. लेकिन CONCRETE बनने के बाद कभी कभार क्या होगा, ऊपर जो है आप लोगों को दिखाई देगा, ऊपर क्या है, सिर्फ सीमेंट का एक छोटा सा पानी के पानी के साथ एक सीमेंट का लेयर दिखाई देगा। That layer is called, that formation of the cement layer over the concrete is called as the laitance. उसको हम लोग लेटेंस बोलेंगे। अगर एक सीमेंट और पानी का लेयर CONCRETE के ऊपर फॉर्म होते दिखाई दिया।
उसके बाद ब्लीडिंग कम कर सकते हैं by using the fine cement और फाइन सीमेंट। अगर मैं फाइनर पार्टिकल यूज करूँ सीमेंट का, या तो air entraining is agent use करूँ, ठीक है, या तो प्रॉपर मिक्सिंग करूँ, प्रॉपर मिक्सिंग करूँ, ठीक है, ये सब चीज़ों को करने से ब्लीडिंग कम हो सकता है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है setting time time of concrete. Concrete का दो सेटिंग टाइम हो सकता है, एक इनिशियल सेटिंग टाइम, एक फाइनल सेटिंग टाइम। ये एक पेनिट्रोमीटर है, ठीक है, ये एक पेनिट्रोमीटर है, इससे मैं सेटिंग टाइम फाइंड आउट कर सकता हूँ, ठीक है। ये एक वाइकेट्स, इसमें ये वाइकेट्स ये ये वाइकेट्स एपरेटस है, इस एपरेटस का नाम है वाइकेट्स एपरेटस, ठीक है, वाइकेट्स एपरेटस। इस वाइकेट्स एपरेटस में हमें क्या करना है, ये जो नीचे नीडल लगा कर रखा है, ये नीडल तीन टाइप ऑफ नीडल हो सकता है। एक या तो नीडल सर्कुलर हो सकता है, सर्कुलर तभी होगा जब मैं कंसिस्टेंसी टेस्ट करूंगा, या तो स्क्वायर नीडल हो सकता है इनिशियल मतलब इनिशियल सेटिंग टाइम के लिए, या तो square needle with a hopper below, एक मोटा सा वो होपर दिखाई दे सकता है नीडल में, that needle is use for final setting time. तीन चीजें करता हूँ, initial setting time, final setting time and consistency. Consistency का मतलब है कितना पानी मिक्स करना होगा, that is known as the consistency. तो सेटिंग टाइम के लिए हमें क्या करना होगा, ये जो पेनिट्रेशन नीडल है इसको हमें इसके अंदर इसके अंदर मैं मोर्टार भरूंगा, मोर्टार भरने भरने के बाद मैं सेटिंग टाइम निकालूंगा, ठीक है। नेक्स्ट है process of manufacture of concrete. Concrete जो है मैन्युफैक्चर कैसे किया जा सकता है, देखिए बैचिंग, बैचिंग का मतलब है मेजरमेंट लेना कि क्या क्या चीज़ें मैं कितना केजी लूँगा, जैसे सीमेंट कितना केजी लेना है, वाटर कितना केजी लेना है, कोर्स एग्रीगेट फाइन एग्रीगेट कितना कितना केजी लेना है, that is known as batching. Batching का मतलब है मेजरमेंट लेना। लेकिन बैचिंग जो है वो दो टाइप्स का हो सकता है, एक है वॉल्यूम बैचिंग, दूसरा है वेट बैचिंग। वेट में मैं वेट मेजर करूंगा कितना केजी, वॉल्यूम में मैं कितना क्वांटिटी चाहिए, दो लीटर तीन लीटर वॉल्यूम में मेजर करूंगा। That is two type of batching, weight batching या वॉल्यूम बैचिंग। पहले मैंने मेजरमेंट ले लिया, उसके बाद मिक्सिंग करूंगा, उसके बाद मिक्सिंग करने के बाद उसको ट्रांसपोर्ट करूंगा जिस जगह चाहिए, उसके बाद उसको मैं प्लेस करूंगा, उसके बाद कॉम्पैक्ट करूंगा। कॉम्पैक्ट मैं नॉर्मली भी कर सकता हूं या तो मैं अगर मान लीजिए वाटर उसमें कम हो या लो वर्केबिलिटी है तो उसको मैं कंपैक्ट कैसे करूँगा, फिर मैं CONCRETE को कंपैक्ट करूँगा by the help of vibrator. Vibrator क्या क्या हो सकता है, नीडल वाइब्रेटर हो सकता है, फॉर्म वाइब्रेटर हो सकता है, स्क्रीड वाइब्रेटर हो सकता है, बहुत बहुत अनेक अनेक टाइप ऑफ वाइब्रेटर्स हो सकता है। उन वाइब्रेटर से हमें वाइब्रेशन देके कंपैक्शन कराना होगा। उसके बाद क्यूरिंग का मतलब क्या है, सूखने के बाद हम जब पानी डालेंगे CONCRETE के ऊपर, that is curing. उसके बाद फिनिशिंग, ठीक है, खत्म होने के बाद that is known as finishing process. उसके बाद स्ट्राइपिंग, जो भी स्ट्राइपिंग टाइम का मतलब क्या है, अगर एक बार ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद जो उसका जो शटरिंग शटरिंग होता है या जो फॉर्मवर्क होता है, उसको जो लकड़ी का जो हम लोग लगाते हैं ना, लकड़ी या वुडन का जो लगाते हैं बैम्बू वगैरह, उसको हटाना होगा एक बार बनने के बाद घरों से। वो कितना समय के बाद हम लोग हटा सकते हैं, that is striping time. कितना है, vertical formworks to columns, beams and walls. जो भी बीम होगा, कॉलम होगा या वाल से वाल होगा, उनमें वर्टिकल मेंबर जो होगा वो हम लोग हटा सकते हैं सोलह घंटा से चौबीस घंटा। फिर उसके बाद सोफिट फॉर्मवर्क्स टू स्लैब, उसके बाद जो भी स्लैब होगा, स्लैब के नीचे जो भी लकड़ी का वो प्लेस करेंगे बैम्बू मतलब वुडन का, that wooden prop formwork जो होगा उसको हटा सकते हैं, लेकिन नीचे जो बैम्बू सपोर्ट के लिए दिखाई देते हैं उस बैम्बू को लेकिन लगाना होगा वापस, लेकिन वो नीचे जो है वुडन वुडन सरफेसेस उनको हटाना होगा, तीन दिन के बाद हटा सकते हैं। उसके बाद अगर स्लैब की साइज़ साढ़े चार से कम हो तो सात दिन में हटाना होगा, और अगर साढ़े चार से ज़्यादा है तो चौदह दिन में हटा सकते हैं। और बीम्स के लिए क्या है, सात दिन में हटा सकते हैं बीम्स के लिए, लेकिन छः सेंटीमीटर छः मीटर से अगर आ, कम है तो चौदह दिन में हटा सकता हूँ, और अगर छः मीटर से ज़्यादा है तो इक्कीस दिन के बाद ही हटा सकता हूँ। जितने भी चीज़ें हटाना है ये पूरा आप लोगों को याद करना होगा, क्योंकि SSC JE वगैरह में ये डिटेल्स में पूछा जाता है कि ऑप्शन दिया रहता है कि props to the slab spacing up to spanning up to four point meter five meter कितने दिन में हटा सकता हूँ। ऑप्शन में दिया रहेगा तीन दिन, सात दिन, चौदह दिन, इक्कीस दिन, तो कौन सा ऑप्शन होगा, सो सात दिन ऑप्शन होगा, ठीक है। तो इस तरीके के आपको याद रखना होगा ये पेज, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है स्ट्रेंथ ऑफ CONCRETE. जब CONCRETE का स्ट्रेंथ होता है वो बहुत चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है। एक हो गया मैक्सिमम साइज ऑफ एग्रीगेट, एक हो गया grading, surface texture, shape of aggregate, strength and stiffness of aggregate. Aggregate के ऊपर डिपेंड करता है, वाटर सीमेंट रेशियो के ऊपर डिपेंड करता है। वाटर सीमेंट रेशियो कम होना होगा, एग्रीगेट सीमेंट रेशियो ज़्यादा होना होगा, नहीं सॉरी एग्रीगेट सीमेंट रेशियो भी कम होना होगा। तो ये स्ट्रेंथ जो है बहुत फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है ऑर्डिनरी CONCRETE कौन कौन सा होता है, M ten, M fifteen, M twenty ordinary. M पच्चीस से लेके एम पचपन तक हो गया स्टैंडर्ड CONCRETE. और हाई स्ट्रेंथ CONCRETE जो होता है वो एम सिक्सटी से लेके एम साठ से लेके एम अस्सी तक हो गया हाई स्ट्रेंथ CONCRETE. एम साठ का मतलब है जिसका compressive characteristic compressive strength sixty megapascal है after twenty eight days of curing, that that concrete is called as high strength concrete. उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ जो है of one fifty mm cube at twenty eight days, अट्ठाईस दिन के बाद। और टेन का मतलब ten M P A, fifteen M P A, twenty M P A, सब सब मिक्स डिजाइन के बाद जो भी लेटर है वही आपका स्ट्रेंथ है, ठीक है, सबका सेम है। नेक्स्ट है परमिसेबल स्ट्रेसेस इन CONCRETE, ठीक है, परमिसेबल स्ट्रेसेस इन CONCRETE, देखिए M ten, M fifteen, M twenty ये हो गया ग्रेड ऑफ CONCRETE. उसके बाद बेंडिंग में कितना स्ट्रेसेस होगा और डायरेक्ट स्ट्रेसेस कितना होगा और परमिसेबल स्ट्रेसेस कितना होगा इन टेंशन में। ये वैल्यूज, ये टेबल पूरा आपको याद करना है क्योंकि कभी भी कुछ भी वैल्यूज पूछा जाता है, डायरेक्टली पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है टेंजाइल स्ट्रेंथ को मैं कैसे निकालूंगा। Tensile strength is equal to zero point seven times of root over F C K. F C K is the characteristic compressive strength. ये हो गया टेंजाइल स्ट्रेंथ ऑफ CONCRETE. उसके बाद बॉन्ड स्ट्रेंथ के बारे में पूछा जाता है। बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है, बॉन्ड स्ट्रेंथ का मतलब क्या है, एक बॉन्डिंग होता है जो CONCRETE और एग्रीगेट के बीच में होता है, या तो जो स्टील रीइंफोर्समेंट और CONCRETE के बीच में होता है, that is a one kind of bond. That bond, उसी बॉन्ड को हम लोग कहते हैं बॉन्ड स्ट्रेंथ। ज़्यादा ताकत हो, स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा तो अच्छा बॉन्डिंग होगा, कम स्ट्रेंथ होगा तो खराब बॉन्डिंग होगा। और सबका बॉन्डिंग जो है डायरेक्ट बॉन्डिंग और इनडायरेक्ट बॉन्डिंग और वैल्यूज ग्रेड ऑफ CONCRETE के हिसाब से सारा वैल्यू दे के रखा है। ये भी, ये टेबल भी आप लोगों को किसी भी तरह याद करना है, ठीक है। कुछ BUILDING MATERIALS में कुछ ऐसा डिफिकल्ट होता है क्योंकि आप लोगों को याद ज़्यादा करना पड़ता है, क्योंकि वहाँ से SSC JE या स्टेट गवर्नमेंट के जो एई जेई एग्जाम्स होते हैं उनमें पूछा जाता है डायरेक्ट रिजल्ट्स, ठीक है। तो ये आप लोगों को पूरा रट्टा मारना होगा बिना कुछ सोचे ही कि क्या वैल्यूज है, ताकि डायरेक्ट पूछा जाए तो आप लोग बता पाओ। इसके बाद Young's modulus of elasticity of concrete का वैल्यू क्या होगा, five thousand root over F C K होता है Young's modulus of elasticity of concrete का, ठीक है। एफ सी वही है characteristic compressive strength of concrete. उसके बाद पॉइजन्स रेशियो क्या होगा, जो CONCRETE होता है उसका Poisson's ratio zero point one five to zero point two zero value होता है पॉइजन्स रेशियो। पॉइजन्स रेशियो का मतलब क्या है, it is the ratio of lateral strain by लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। एक हो गया आपका लेटरल और दूसरा हो गया लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है। Lateral strain by longitudinal strain का जो रेशियो होता है that is Poisson's ratio होगा। ये इसके बारे में डिटेल्स में आप लोगों को मैं बताऊंगा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के में ये पॉइजन्स रेशियो क्या होता है, यंग्स मॉडुलस क्या होता है, ठीक है। बस आप लोग देखते रहिए वीडियोस को। उसके बाद एडमिक्सचर के बारे में बताऊंगा। एडमिक्सचर्स क्या होता है, एक अलग कंपोनेंट होता है जो मैं मॉडिफाई करने के लिए मिक्स करूंगा, CONCRETE के प्रॉपर्टी को मॉडिफाई करने के लिए मिक्स किया जाता है। Plasticizer, super plasticizer, retarder, accelerator, air entraining. Plasticizer का मतलब है, प्लास्टिसाइजर और सुपर प्लास्टिसाइजर दोनों ही अच्छा चीज़ है जो बिना पानी भी अगर मैं मिक्स करो करूं तब भी उनके वर्केबिलिटी को बढ़ा देते हैं। They are known as plasticizer and super plasticizer. Retarder का मतलब क्या है, जो पानी मिक्स करने के बाद जो सीमेंट का हाइड्रेशन प्रोसेस होता है उसको रिटार्ड कर देता है, इसको स्लो कर देता है। मतलब पानी और सीमेंट धीरे धीरे रिएक्शन करेगा। That process is called as retardation, slow retardation process. और रिटार्डर्स का काम वही है सेटिंग। अगर मैं रिटार्डर मिक्स करता हूँ तो सेटिंग क्या होगा, धीरे धीरे सेट होगा सीमेंट, उसका स्ट्रेंथ बहुत दिन बाद मिलेगा। लेकिन अगर एक्सेलरेटर यूज करो उल्टा होगा, तुरंत सेट हो जाएगा और स्ट्रेंथ गेन जल्दी हो जाएगा। एयर एंट्रेनिंग एडमिक्सचर, इसका काम यह है कि मैं सीमेंट के अंदर क्या करूंगा, एयर के पार्टिकल्स डाल दूंगा एयर एंट्रेनिंग एडमिक्सचर यूज करके, जिसके कारण क्या होगा, अपना जो, जो है वर्केबिलिटी वगैरह बढ़ जाएगा एयर एंट्रेनिंग एडमिक्सचर्स के कारण। देखिए अब ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, बस एक चीज़ आप लोगों को बताऊंगा। प्लास्टिसाइजर यूज़ करने के कारण कितना हमें यूज़ करना है, जीरो पॉइंट वन से लेके zero point four percent use करना है और टेन से लेके पंद्रह परसेंट क्या होगा, वाटर को रिड्यूस कर देता है। बिना water ten ten to fifteen percent reduction in water हो जाएगी, लेकिन वर्केबिलिटी उतना ही रहेगा। मतलब कम पानी यूज़ करने से भी वर्केबिलिटी अच्छा ही रहेगा। प्लास्टिसाइजर्स का एग्जाम्पल के बारे में कभी कभार पूछा जाता है, that is lignosulphonates, polyglycol esters, hydroxylated carboxylic acid, ये हो गया प्लास्टिसाइजर्स। उसके बाद नेक्स्ट है super plasticizers. Super plasticizers are modified version of plasticizers that allows the reduction of water content up to तीस परसेंट, ठीक है, तीस परसेंट तक ये रिडक्शन कर देता है और बाद प्लास्टिसाइजर्स पंद्रह परसेंट ही, ठीक है। सुपर प्लास्टिसाइजर्स के एग्जांपल है modified lignosulphonates, sulphonated melamine formaldehyde, sulphonated naphthalene formaldehyde, ये तीनों ही सुपर प्लास्टिसाइजर्स है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है रिटार्डर्स, रिटार्डर्स करेंगे, वेरी करेंगे zero point zero five to zero point one percentage. Retarders सबसे आसान रिटार्डर है हम लोग का शुगर, शुगर है, कैल्शियम सल्फेट है, स्टार्च है, सेलुलोस है, ये सभी चीज़ें क्या है, रिटार्डर है। इनको हमें यूज़ करना होगा प्रोसेस को स्लो करने के लिए, केमिकल प्रोसेस ऑफ हाइड्रेशन को स्लो करने के लिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है एक्सिलरेटर्स। एक्सिलरेटर्स क्या करो, क्या काम है इनका, इनका काम है increase the rate of gain of strength. जो रिएक्शन होता है हाइड्रेशन रिएक्शन को एक्सेलरेटर उल्टा कर देता है, फास्ट कर देता है। एग्जाम्पल होगा calcium chloride, silicates, fluorosilicates, triethanol amine. कहाँ यूज होता है ये, स्पीडी कंस्ट्रक्शन में यूज होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है air entraining agents. Air entraining agents का एग्जांपल है natural wood resin, plant and animal fat and oils, hydrogen peroxide, aluminium powder. ये कुछ एयर एंट्रेनिंग एजेंट्स है। इनका काम है they are required for increase for modifying the workability, bleeding, segregation, permeability. ये सब चीज़ों को मॉडिफाई करने के लिए एयर एंट्रेनिंग एजेंट यूज किया जाता है। एयर एंट्रेनिंग एजेंट्स यूज किया जाता है, ठीक है। बस इतना ही था आज के वीडियो में। अगर कोई डाउट वगैरह हो तो कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए, मैं इसको क्लियर करूंगा, ठीक है, जो जो डाउट्स वगैरह है। Okay and thank you. And अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है please subscribe and like the video, okay.